हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो गाइस आज मैं आपके साथ एक और होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। तो गाइस आज जो मैं आपके साथ होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ ये है एक फेस पैक जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होगा अगर आप इसे यूज़ करेंगे। तो गाइस जो आपको आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर वीडियो में जो दिखाई दे रहा है यही फेस पैक आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो गाइस इस फेस पैक में हम जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे वो हमें हमारी किचन से आसानी से मिल जाएंगे। हमने वही इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ किए हैं जो हमें हमारे घर पर मिल जाएंगे। तो गाइस अगर आप मेरी पहली वीडियोस देखना चाहते हैं तो उनकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप कोई प्रोडक्ट रिव्यू देखना चाहते हैं तो उसकी प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो गाइस इस वीडियो की एंड में मैं आपको एक बहुत ही कारगर टिप देने वाली हूँ जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। अगर आप वो टिप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, तभी आप उस टिप को जान पाएंगे। और गाइस अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना, क्योंकि इसी से हमें मोटिवेशन मिलती है आगे और अच्छी अच्छी वीडियोस अपलोड करने की। तो गाइस अगर आप भी सुंदर दिखना चाहते हैं, ग्लोइंग स्किन चाहते हैं तो आप इस फेस पैक को ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि इस फेस पैक को यूज़ करने से आपकी जो स्किन का कॉम्प्लेक्शन है वो फेयर होगा, आपकी स्किन ग्लोइंग दिखेगी और आपके चेहरे पे निखार आएगा। तो इस होम रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना और ट्राई करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये होम रेमेडी कैसी लगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस इस होम रेमेडी को बनाने के लिए हमें सबसे पहले जो हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट है वो हमें चाहिए मुल्तानी मिट्टी। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी ली है। गाइस अगर हम मुल्तानी मिट्टी की बात करें तो मुल्तानी मिट्टी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। इसके साथ अगर हमारे फेस पे पिंपल्स होंगे वो प्रॉब्लम दूर होगी। अगर आप इसे यूज़ करेंगे ना तो आपके फेस पे जो भी छोटे छोटे पिंपल्स होंगे उन उस प्रॉब्लम से आप छुटकारा पा सकते हैं मुल्तानी मिट्टी को यूज़ करके। तो गाइस इसके बाद जो मैंने नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ किया है वो मैंने किया है बेसन। तो गाइस जो बेसन होता है वो हमारे जो डेड स्किन होती है उसे रिमूव करने में हमारी हेल्प करता है और इसके साथ साथ हमारे फेस को चमकदार दिखाने में हमारी हेल्प करता है और हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है, हमारा स्किन का कॉम्प्लेक्शन फेयर करता है। तो हमें बेसन ज़रूर यूज़ करना चाहिए अगर हम कोई भी फेस पैक यूज़ करते हैं तो। अगर हम अकेला बेसन का फेस पैक यूज़ करते हैं तब भी हमें हमें इसके बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो गाइस मैंने अपने चैनल पे काफ़ी सारी होम रेमेडीज़ अपलोड की हैं, फेस पैक अपलोड किए हैं। अगर आपने उनकी वीडियोस नहीं देखी तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस इसके बाद जो मैंने नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ किया है वो मैंने यूज़ किया है हल्दी। तो गाइस आपको बहुत ज़्यादा हल्दी नहीं लेनी, बिल्कुल एक पिंच लेनी है। गाइस अगर आप हल्दी यूज़ करते हैं तो आपके फेस पे जो भी पुराने दाग धब्बे होंगे वो दूर होंगे। अगर आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो आप उस प्रॉब्लम से भी छुटकारा पाएंगे और इसके साथ साथ ये आपके दाग धब्बों को दूर करेगी। इसके बाद गाइस हमने जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड किया है वो हमने किया है हनी। तो गाइस जो हनी होता है वो भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। एक तो ये हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है, सेकंड इसके साथ हमारे फेस पे जो भी दाग धब्बे होते हैं वो दूर होते हैं। अगर आप अपनी स्किन को परमानेंट ग्लोइंग दिखना चाह दिखाना चाहते हैं तो आपको हनी ज़रूर यूज़ करना चाहिए। अगर आप इसे डेली यूज़ करते हैं तो आपकी फेस पे चमक डेफिनेटली आएगी। तो गाइस इसके बाद जो मैंने नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ किया है वो मैंने किया है कर्ड। तो गाइस जो कर्ड होता है वो भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इसमें लैक्टिक एसिड होता है, जिंक होता है, मिनरल्स होते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। इसके साथ भी हमारे फेस पे दाग धब्बे दूर होते हैं और पिंपल्स की प्रॉब्लम दूर होती है। तो गाइस इसके बाद जो मैंने नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लिया है वो मैंने लिया है रॉ मिल्क। तो गाइस जो रॉ मिल्क होता है वो भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो गाइस रॉ मिल्क आपको लेना है। अगर आप इनमें से कोई इंग्रेडिएंट स्किप करना चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो गाइस जो रॉ मिल्क होता है वो एक तो स्किन टोनर का काम करता है, स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है और हमारी स्किन को क्लीन भी करता है। क्लींजर के रूप में भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस जो भी आपके फेस पे ब्लैक हेड्स होंगे उससे दूर करेगा और आपकी स्किन को फेयर करेगा। तो गाइस इसके बाद हमने जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ किया है वो हमने किया है लेमन जूस। तो गाइस जो लेमन जूस होता है वो भी आपके फेस पे जो भी दाग धब्बे होते हैं उन्हें दूर करने में आपकी हेल्प करेगा और जो भी आ, आपकी स्किन को ब्लीच करेगा, नेचुरल ब्लीच का काम करता है लेमन जूस। तो गाइस हमें इस इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करना है और अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें क्या करना है, हमें अपने फेस पे और नेक पे अप्लाई करना है और इससे दस से पंद्रह मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। और आप उसके बाद जब आपका फेस पैक हल्का सा सूख जाएगा तो आप इससे हल्के हाथों से मसाज करके उसके बाद आपको रिंस ऑफ कर देना है।
तो गाइस आपको इस फेस पैक को हफ्ते में एक से दो बार ज़रूर यूज़ करना चाहिए। लेकिन अगर हम अपने डेली रूटीन की बात करें तो हमें डेली अपने फेस पे कुछ ना कुछ अप्लाई ज़रूर करना चाहिए। तो गाइस हमें डेली अपने फेस पे कोई ना कोई फेस पैक ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, चाहे वो फ्रूट फेस पैक हो या फिर कोई मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक हो। गाइस मैं आपको अपनी वीडियो के एंड में एक एंड स्क्रीन पे आपको एक वीडियो दिखेगी फ्लैक्सीड फेस पैक। अगर आप वो वाली होम रेमेडी ट्राई करेंगे तो आप बाकी सारे जो फेस पैक्स होंगे उन्हें ट्राई करना छोड़ दोगे, क्योंकि वो इतनी अच्छी होम रेमेडी है। अगर उस होम रेमेडी की बात करूँ तो उसके साथ आपकी अनेकों प्रॉब्लम्स दूर होंगी। अगर आप वैसे तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप वहाँ से भी चेकआउट कर लेना। तो गाइज़ अगर आप आ, हम गर्मी की बात करें तो गर्मियों में कुकम्बर होता है, हमें हम डेली यूज़ करते हैं उसे अपने घर पर। तो अगर आप कुकम्बर का फेस पैक अपने फेस पे अप्लाई करते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अगर आप मिंट लीव्स का फेस पैक अपने फेस पे अप्लाई करते हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो हमें अपने फेस पे डेली कुछ ना कुछ यूज़ करना चाहिए, जिसके साथ जो भी हमारी दिन भर में जो भी हमारी स्किन डैमेज हुई है वो साथ साथ में रिपेयर हो और उसके साथ साथ हमारी स्किन पे जो भी प्रॉब्लम्स हो वो भी धीरे धीरे कम हो, जो भी पुराने से पुराने दाग धब्बे हो वो भी लाइट होना स्टार्ट हो। तो तो गाइस अब हम बात करते हैं आज की टिप की, जो मैं आपको इस वीडियो को, मैंने आपको बोला था कि मैं इस वीडियो के एंड में आपको एक टिप बताऊंगी। तो गाइस अगर आप अपने होठों को गुलाबी करना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि आपके होठ गुलाबी दिखें, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको डेली अपने लिप्स पे रात को सोने से पहले आलमंड ऑयल की हल्के हाथों से मसाज करनी होगी। तो अगर आप इसे रूटीन में फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके लिप्स जो है वो कुछ ही दिनों में गुलाबी दिखने स्टार्ट होंगे। तो गाइस यही थी मेरी आज की वीडियो। तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। Thank you friends.